हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ख़ास सर्दियों के लिए ये रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप लड्डू खाकर बोर हो गए हैं या फिर आपको मीठा नहीं पसंद है तो ये सब्ज़ी बनाएँ। इस सब्ज़ी में बहुत सारे ऐसे गुण हैं जो आपके शरीर के लिए बहुत ही अच्छे और फ़ायदेमंद होते हैं। इसे आप जो है एक महीने तक स्टोर भी कर सकते हैं। अगर आपको कमज़ोरी, थकावट या फिर कमर में दर्द हो रहा है तो सभी चीज़ों के लिए ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी है। इसे आप जितना चाहे उतना खा सकते हैं। बिल्कुल भी ये जो है नुकसान नहीं देती हैं। और इसका आप कलर देख सकते हैं कितना अच्छा सब्ज़ी का कलर भी है। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर सौ से डेढ़ सौ ग्राम हल्दी ले ली है। तो haldi ki sabji खाने में बहुत ही अच्छी लगती है और टेस्टी होती है। हमारे शरीर के लिए हेल्दी है, ये तो आप लोग जानते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद है ये हल्दी। तो ये सूखी हल्दी नहीं है, ये फ्रेश हल्दी है। तो ये मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाती हैं। तो सबसे पहले हल्दी को आप धो लीजिए, अगर मिट्टी वगैरह उस पर लगी है, उसके बाद में आप उसको सुखा दीजिए। सारा पानी जो इसका सूख जाए, उसके बाद में आप चाकू की मदद से इसको हल्का हल्का सा छील लीजिए। ज़्यादा छिलका इसका नहीं निकालना है मोटा मोटा। अगर आप छिलका नहीं भी निकाले तो भी चलेगा, लेकिन हल्का सा मैं यहाँ पर निकाल रही हूँ। तो देखिए सारा छिलका मैंने यहाँ पर निकाल दिया है। इस छिलकों भी बिल्कुल भी बाहर नहीं फेंके, इसका क्या यूज़ करेंगे वो भी मैं आपको आगे बताऊँगी। तो सारी हल्दी को छीलने के बाद मैंने यहाँ पर देखिए बड़ा सा कद्दूकस ले लिया है। इसके अंदर कद्दूकस करेंगे, लेकिन इसमें नहीं करना है फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा है। तो ये मैं आपको दिखाने के लिए, तो देखिए इतना बड़ा बड़ा हम कद्दूकस नहीं करेंगे। यहाँ पर मैंने छोटा सा ग्रेटर ले लिया है, उससे हम कद्दूकस करेंगे। इससे जो है हमारी haldi ki sabji खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो इसी के अंदर से आपको ये कद्दूकस करना है। अगर इससे आप ग्रेट करेंगे तो बिल्कुल भी हल्दी का जो है आपको टेस्ट का पता नहीं चलेगा। तो ये देखिए दोनों में अंतर दिखा देती हूँ मैं आपको। वहाँ पर बहुत ही बड़ा बड़ा मोटा मोटा सा था, तो इस तरह से हमें नहीं करना है। और एक बारीक वाला है जो बहुत ही अच्छा है, मोटे वाले को भी मैं फिर से यहाँ पर ग्रेट कर लूँगी। तो देखिए सारी हल्दी को हम यहाँ पर अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। आप किस तरह से haldi ki sabji बनाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो देखिए सारी हल्दी को मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। मैंने हाथ से ही किया है। अगर आपके पास हाथ से नहीं करना चाहते तो आप पॉलीथीन डाल सकते हैं हाथ के अंदर, लेकिन मुझे पर्सनली हाथ से करना अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले ली है, इसके अंदर डाल लिया है दानेदार घी। घी दानेदार घर पर किस तरह से बनाते हैं उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर दे रखा है। तो मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच घी डाल दिया है। अच्छे से इसको जो है मेल्ट होने देंगे। घी को हमें सिर्फ जो है पिघलाना है, गर्म नहीं करना है। तो अभी हम इसके अंदर डाल देंगे हल्दी। सारी हल्दी को थोड़ा थोड़ा डाल दीजिए। उसके बाद हल्दी को जो है अच्छे से मिक्स करके हम यहाँ पर पकाएंगे। हल्दी को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आप बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करें। गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर स्लो रखेंगे और जब भी हल्दी पकाए तो बर्तन हमें यहाँ पर थोड़ा सा मोटे तले का लेना होगा। इससे जो है हल्दी पकाने में हमें आसानी रहेगी, क्योंकि हल्दी जो है नीचे चिपकती है। तो ये देखिए मैंने गैस की फ्लेम को एकदम लो रखा है। इसको पकने में करीब दस मिनट लगेगा। तो आप बिल्कुल भी आराम से जो है इसको पकाते रहिए। इसका जो है कलर पूरा चेंज होना चाहिए।
तो ये देखिए मुझे पकाते हुए दस मिनट हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं हल्दी का कलर जो है चेंज हो चुका है और ये जो है क्वांटिटी में थोड़ी सी कम हो चुकी है। बस तो इसी तरह से हमें पकाना है। अभी जो है गैस को मैं बंद कर दूँगी क्योंकि हल्दी हमारी जो है यहाँ पर पक चुकी है। अभी कढ़ाई गर्म है तो थोड़ी सी देर हम इसे और चलाएँगे, उसके बाद हम इसको बाहर निकाल लेंगे। हल्दी के अंदर से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। तो देखिए हल्दी हमारी ठंडी हो रही है, तब तक देखिए यहाँ पर मैंने मटर ले लिया एक कटोरी और चार ले लिया बड़े टमाटर, लहसुन ले लिया खूब सारा। इसके अंदर डालना ऑप्शनल है, इससे सब्ज़ी जो है बहुत ही टेस्ट बनती है। यहाँ पर ले लिया करीब मैंने 200 ग्राम दही। ये दही बहुत ही थिक है, इसे जो अच्छी तरह से फेंट लेंगे। दही डालना ऑप्शनल है, इसी से सब्ज़ी जो है हमारी टेस्ट बनेगी। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया है, क्रीमी टेक्सचर जो है वो आ चुका है। तो फिर से मैंने वही कढ़ाई ले ली है, उसके अंदर फिर से मैंने एक चम्मच भर के घी डाल दिया है। इसको हम यहाँ पर मेल्ट होने देंगे। इस सब्ज़ी के अंदर आप तेल का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करें फ्रेंड्स, क्योंकि तेल जो है अच्छा नहीं होता है। हल्दी भी गर्म होती है, तेल भी जो है गर्म होता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने डाल दिया है जीरा। जीरे को अच्छे से थोड़ा सा तड़कने देंगे। उसके बाद मैंने जो लहसुन कूट के रखा था उसको डाल देंगे। लहसुन को यहाँ पर थोड़ा सा भुनेंगे। अभी मैंने इसमें एक चम्मच भर के धनिया पाउडर डाल दिया है और दो चम्मच भर के मैं यहाँ पर लाल मिर्ची डाल दूँगी। इस सब्ज़ी में लाल मिर्ची थोड़ी सी ज़्यादा यूज़ होती है, इसी से जो है सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा आता है। स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर अदरक कस के डाल दिया है। अच्छे से सारे मसालों को मिक्स करेंगे। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्ट बनती है फ्रेंड्स, आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। अभी हम डालेंगे इसके अंदर सारे टमाटर जो हमने काट के रखे थे, तो इनको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था। अभी टमाटर को अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक्कन लगाकर टमाटर को गलने तक मसालों को अच्छे से पकाएँगे। तो देखिए ढक्कन मैंने यहाँ पर लगा दिया है, इसको पकने देंगे दो मिनट। तो देखिए दो मिनट हो चुके हैं। दो मिनट के बाद देखिए मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है। घी भी इसने जो है सेपरेट कर दिया है और टमाटर भी जो है हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अभी हम इसके अंदर डालेंगे जो मटर, ये फ्रोज़न मटर है। अगर आपके पास फ्रोज़न नहीं है, अभी फ्रेश भी मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं, तो उनको आप सबसे पहले डालें लहसुन के साथ में। तो अभी देखिए मैं इसके अंदर डाल दूँगी दही। दही डालते समय गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करते हुए चलाएँगे और सारा दही जो इसी के अंदर डाल देना है। दही डालने से ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बनती है। दही आप इसमें फ्रेश भी डाल सकते हैं और हल्की सी खट्टी होगी तो भी चलेगी। खट्टी से भी जो है सब्ज़ी बहुत ही टेस्ट बनती है। तो अभी देखिए उबाल आ चुका है, ढक्कन लगाकर दो मिनट इसको पकाएँगे। तो देखिए दो मिनट तक देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है और दही के अंदर जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा उसको भी जो है अभी ख़त्म हो चुका है यहाँ पर। तो अभी हम इसके अंदर डालेंगे हल्दी जो हमने यहाँ पर भून अच्छी तरह से भून के रखी थी।
हल्दी को डाल के अच्छे से सब्ज़ी को एक बार मिक्स कर लीजिए। उसके बाद ढक्कन लगाकर दो मिनट सब्ज़ी को एक से दो मिनट पकाएँगे। इससे जो है हल्दी के अंदर हमारे सारे मसाले जो है अच्छे से मिक्स हो जाएँगे। तो अभी मैं इसके अंदर डाल देती हूँ थोड़े से काजू और पिस्ता। अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इससे सब्ज़ी का टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपके पास फ्रेश अंगूर हैं तो वो भी आप डाल सकते हैं। अभी हम इसके अंदर डाल देंगे धनिया। धनिया डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है? अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अभी हम इसके अंदर ढक्कन लगा देंगे ऊपर और इसमें एक मिनट पकाएँगे। तो देखिए एक मिनट के बाद चेक कर लेंगे। तो देखिए सब्ज़ी का आप कलर देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है फ्रेंड्स। दिखने से ही जो है ये सब्ज़ी इतनी अच्छी लग रही है तो खाने में तो मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही टेस्टी है। खुशबू भी इसकी जो है बहुत ही अच्छी आ रही है। तो देखिए अभी मैं आपको बाउल में डाल के दिखा देती हूँ। इस सब्ज़ी को आप स्टोर भी कर सकते हैं एक महीने के लिए, और जब भी आपको खाने का मन करे तो निकालिए फ्रिज से। आप बाहर भी इसको रख सकते हैं, बाहर भी जो है ये एक महीना ख़राब नहीं होती है क्योंकि इसके अंदर हमने बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है। और इसको जो है हम तेल में भी नहीं बनाएंगे क्योंकि तेल में ये सब्ज़ी नहीं टेस्ट लगती है फ्रेंड्स। तो आप सब्ज़ी का कलर देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। खुशबू मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही अच्छी आ रही है। तो जब भी सब्ज़ी का खाने का मन करे तुरंत जो है निकालिए और गर्म कीजिए थोड़ा सा और फिर से सब्ज़ी को जो है खाने लगिए। अब फ्रेंड राजस्थान में इस सब्ज़ी को किस तरह से खाया जाता है तो पूरा तरीका मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर आटा गूँथ लिया है। तो आटे को हम यहाँ पर थोड़ा सा सख्त लगाएंगे। इसके अंदर सिर्फ नमक डालना है और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। और देखिए यहाँ पर मैंने बड़ी सी लोई बना ली है। तो अभी हम इसको बेलेंगे। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पर सूखा आटा लगा लिया है। इस रोटी को आप मोटा या पतला कैसा भी बेल सकते हैं, लेकिन राजस्थान में इसको हल्का सा मोटा रखा जाता है। तो देखिए आप इस तरह से मैंने इसकी छोटी सी रोटी बना ली है। तो दूसरी तरफ हमारा तवा गर्म था, रोटी को डाल दिया है इसके ऊपर। अभी जो है मीडियम फ्लेम पर रोटी को हम अच्छे से पकाएंगे। रोटी को यहाँ पर हम हल्का सा कड़क करेंगे, इससे जो है रोटी हमारे खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो देखिए रोटी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। अभी मैं आपको बता देती हूँ किस तरह से राजस्थान में इसको खाया जाता है। तो सबसे पहले रोटी को मैंने यहाँ पर प्लेट में निकाल लिया है। ऊपर से डालेंगे सब्जी। तो इस सब्जी को जो रोटी के ऊपर डाला जाता है क्योंकि इसके अंदर घी होता है खूब सारा, तो घी थोड़ा सा जो भी एक्स्ट्रा होगा वो रोटी के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो देखिए अभी जो मैंने एक एक्स्ट्रा रोटी और बना के रखी है उसको देखिए मैंने चार भागों में इस तरह से काट लिया है और इस तरह से जो है रोटी के चारों तरफ रख लेंगे और खाने में जो है इससे बड़ी आसानी होती है। तो यहाँ पर मेरी प्लेट मुझे थोड़ी सी छोटी लग रही थी तो मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया है। तो देखिए साथ में मैंने दो पापड़ है और प्याज भी काट लिए हैं, साथ में है नींबू। तो फ्रेंड्स सच में थाली बहुत ही अच्छी लगी थी और खाने में बहुत ही टेस्टी। मुझसे तो यहाँ पर रुका भी नहीं जा रहा है। मैं आपको टेस्ट करके भी बता देती हूँ कि कैसी सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हुई है। तो देखिए थोड़ा सा नींबू डाल के इसके ऊपर प्याज ले लिया है और साथ में हल्दी। सच में फ्रेंड मैंने टेस्ट किया था, सब्ज़ी बहुत ही अच्छी टेस्ट बनी थी।
तो इस सब्जी को आप जब भी बनाएं घी के अंदर बनाएं, तेल में बिल्कुल भी नहीं बनाएं, क्योंकि हल्दी गर्म होती है हमारे सेहत के लिए। तो घी डालने से इसका टेम्परेचर जो है नॉर्मल हो जाता है और लड्डू खाने का मन नहीं है तो इस तरह की सब्जी खाएं। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें।